नमस्कार आप सभी को, मेरा नाम अंशुमन राज है और मैंने इस साल 107 रैंक UPSC Civil Services examination में अचीव की है। Delhi Knowledge Track के इस एपिसोड में हम आपके सामने कुछ मिथ्स ब्रेक करने वाले हैं और मैं चाहूँगा कि आप मेरे एक्सपीरियंस से सीख के जो आपके UPSC के ड्रीम्स हैं उनको आप रियलाइज़ करें। तो मिथ्स क्या है? पहला जो मेजर मिथ होता है, जो लोग कहते हैं कि क्या हम प्रिपेयर कर सकते हैं क्या, खासकर इकोनॉमिक बैकग्राउंड अगर मेरा ऐसा है, आपको रिच होना है, आपको पुअर होना है। मैं अपने बारे में पहले आपको कुछ बता देता हूँ। मेरा जन्म बिहार के बक्सर ज़िले के एक छोटे से गांव में हुआ, जहाँ पे बिजली भी तीन चार घंटे तक ही रहती थी और टेंथ तक की पढ़ाई मैंने केरोसिन में ही की है। तो आपको बहुत ही अच्छा, एक ज़रूरी नहीं है कि आपके पास इकोनॉमिक बैकग्राउंड बहुत तगड़ा हो तो ही हो। एक समय ऐसा था जब मेरे फादर की बिजनेस में काफ़ी उनको लॉसेस हो गए थे और मदर ने सिर्फ पंद्रह सौ रुपये महीने में मुझे और मेरे भाई को पढ़ाया। तो अगर आपके अंदर वो will power है तो आपको बहुत ही ज़्यादा दूर जाने की ज़रूरत नहीं है। इकोनॉमिक बैकग्राउंड एक ऐसी चीज़ है जो आपके ड्रीम्स में बाधा नहीं बनेगी। कम से कम आपको परसिवरेंस करना है और मोस्टली जो मैं चीज़ें बताने वाला हूँ, जो राइट तरीके हैं, उन पे आपको फोकस करना है। मेरी पूरी पढ़ाई भी गवर्नमेंट स्कूल्स में हुई है। मैंने जवाहर नवोदय विद्यालय से टेंथ किया है, ट्वेल्थ किया है और गवर्नमेंट स्कूल से ही मरीन इंजीनियरिंग किया है, एम ई आर आई कोलकाता से। ये पहला मिथ था इकोनॉमिक बैकग्राउंड के बारे में। सेकंड मिथ जो होता है कोचिंग या सेल्फ स्टडी। जो लोग दिल्ली में आके पढ़ सकते हैं या बहुत ही महंगी महंगी कोचिंग कर पाते हैं, उनमें और सेल्फ स्टडी वालों में कई बार लोगों को लगता है मैं सेल्फ स्टडी से कर पाऊँगा क्या, तो अगेन ये भी एक बहुत बड़ा मिथ है। ये मेरा फोर्थ अटैम्प्ट था और मैंने हमेशा सेल्फ स्टडी ही किया है। हाँ, मैं मानता हूँ जो लोग कोचिंग करते हैं उनके पास थोड़ा सा एडवांटेज रहता है, उनको ज़्यादा ट्रैक रहता है उनकी तैयारी, उनको पता रहता है कि हमें क्या पढ़ना है। पर कोई आपको इसके लिए डिसएडवांटेज नहीं होगा, जैसे कि Delhi Knowledge Track और ऐसे बहुत सारे आपके पास सोर्सेज हैं जो आपको हेल्प करने के लिए हमेशा आपके सामने रहेंगे। सेल्फ स्टडी से आप बहुत अच्छा कर सकते हैं। सही तरीके क्या है वो हम आगे बताएंगे। सिमिलरली विलेज और टाउन का रहता है कि क्या हम शहर में ही रहना ज़रूरी है, क्या मुझे दिल्ली में ही रहना ज़रूरी है प्रिपरेशन के लिए, तो ये भी एक बड़ा मिथ है। मैंने अपना सेकेंड अटैम्प्ट, थर्ड अटैम्प्ट और इस साल का जो फाइनल सिलेक्शन हुआ है, इन तीनों सालों में मैं हमेशा गांव में ही था। मैंने पूरी तैयारी गांव में ही की है। एक मेरे पास बस प्रिंटर था, एक मेरे पास आईपैड था, इन्हीं दोनों के सहारे मैंने अपनी पूरी तैयारी की है। तो सिर्फ आपको एक वर्किंग इंटरनेट, अच्छा इंटरनेट जो कि आजकल गांव में और हर जगह अवेलेबल है, इतना इनफ है आपके लिए। बस एक आपको सेक्लूडेड प्लेस चाहिए, अच्छी जगह चाहिए।
With minimalistic aids you can do it, जैसे मैंने किया है आप भी कर सकते हैं। जो चीज़ें मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एनकैश दी अपॉर्चुनिटीज़। लाइफ हमें बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ देती है एजुकेशन के तौर पे, उनको बस एनकैश करिए। मेरा तो यहाँ तक था कि मैं शिफ्ट्स पे काम करता था तो मुझे डेली न्यूज़पेपर भी नहीं मिल पाता था। तो जो मैं अब आपको इसके आगे जो रास्ते बताने वाला हूँ और जो मैंने सीखा है अपनी मिस्टेक से, उन लर्निंग्स के बारे में आप बता आपको बताना चाहूँगा और आप उनसे सीखिए। तो जैसे हम लोग बुद्धिज़्म में या जैनिज़्म में पढ़ते हैं नोबल वेज, नोबल पाथ्स, वैसे ही नोबल पाथ्स कुछ आपके लिए भी है जो UPSC में तैयारी कर रहे हैं। पहला होता है तैयारी से पहले राइट ऑप्शनल चूज़ करना। राइट ऑप्शनल किसको कहते हैं? बहुत लोग मुझसे पूछते हैं कि बेस्ट ऑप्शनल कौन सा है, किस में सबसे ज़्यादा स्कोर कर सकते हैं। आ, कई लोग टॉपर्स के या जिससे ज़्यादा सेलेक्टेड हुए हैं उसके पीछे जाते हैं कि आप उसके पीछे जाइए। ये गलत तरीका है। हो सकता है कि टॉपर्स ने बहुत अच्छा ऑप्शनल में मार्क्स गेन किया है और हो सकता है आपको गेन ना हो। तो सही तरीका क्या है, आप अपने एप्टीट्यूड को देखिए, आपका किस सब्जेक्ट में इंटरेस्ट है। जैसे मुझे हिस्ट्री बहुत अच्छा लगता था तो मैंने हिस्ट्री चूज़ किया। किसी को एंथ्रो लग सकता है, किसी को सोशियोलॉजी लग सकता है। कुछ सब्जेक्ट्स हमेशा मार्किंग उसमें मार्क्स ज़्यादा आएंगे क्योंकि ज़्यादा ऑब्जेक्टिव रहते हैं वो। और कुछ जो सब्जेक्टिव जैसे हिस्ट्री हुआ, ज्योग्राफी हुआ, जिसमें मार्क्स नॉर्मली कम आ सकते हैं, बट ओवरऑल सब कुछ इक्वल हो जाता है। राइट ऑप्शनल आपके एप्टीट्यूड पे डिपेंड करता है, ना कि टॉपर्स के मार्क्स पे। नेक्स्ट होता है राइट मीडियम। स्पेशली आजकल जो डिबेट है कि हिंदी मीडियम चूज़ करें, इंग्लिश मीडियम चूज़ करें, और बहुत से ऐसे लोग भी होते हैं जो रीजनल लैंग्वेज जिनका अच्छा है और वो इंग्लिश मीडियम सिर्फ और सिर्फ इस मिथ के कारण आते हैं कि हिंदी मीडियम में या रीजनल मीडियम में मार्क्स नहीं मिलते हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं है। प्रॉब्लम है स्टूडेंट्स में कोई प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम है कि हमारे पास प्रॉपर रिसोर्सेज नहीं है। तो जो रीजनल लैंग्वेज के हैं उनसे मैं कहूँगा कि थोड़ा सा मेहनत करके अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव करिए, सिर्फ इसलिए कि आपके पास आप अच्छे सोर्सेज को फॉलो अप कर सकें। जैसे हिंदू न्यूज़पेपर काफ़ी अच्छा है, ऐसा इक्विवेलेंट कोई हिंदी में न्यूज़पेपर नहीं है हिंदू या इंडियन एक्सप्रेस के। तो जस्ट आप फोकस करिए इनिशियल थ्री फोर मंथ्स अपनी इंग्लिश को सही करने के लिए। राइट मीडियम कुछ ऐसा नहीं है, आप हिंदी में बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं। Another thing is right attitude होना चाहिए आपका। डीमोटिवेट नहीं होना है आपको, ना ही किसी चीज़ के लिए आपको एपैथेटिक फील करना है कि मेरे पास ये नहीं है, मेरे पास वो नहीं है। राइट एटीट्यूड, और कई लोग बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज के पीछे भी भागते रहते हैं, वो भी आपको नहीं करना है। लिमिटेड चीज़ों में और जो टेस्टेड है आपका फार्मूला, बहुत ज़्यादा इधर उधर नहीं जाना है, वैसे आपको तैयारी करना है। अनदर मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ आते हैं आती है राइट सोर्सेज, जो कि मैंने सीखा है, राइट सोर्सेज और उन सोर्सेज का नोट्स बनाना। यहाँ पे मेरी पहली मिस्टेक्स आती है। मैंने जब सेकंड अटैम्प्ट दिया था, इंटरव्यू तक पहुँचा था, मैंने बहुत कुछ पढ़ा था पर किसी चीज़ के नोट्स नहीं बनाए थे, रिवाइज़ नहीं किए थे, जो कि बहुत ही गलत मेरा एटीट्यूड था, जिस जो कि राइट एटीट्यूड का एक पार्ट है। नोट्स ज़रूर बनाइए। सोर्सेज का क्या है, सोर्सेज फिक्स करिए, जो भी आपको पढ़ना है उन सोर्सेज को फिक्स करिए। स्टैंडर्ड बुक्स है हर सारी सब्जेक्ट्स के लिए, बहुत ज़्यादा डाइवर्सिफिकेशन में मत जाइए। और इन इनमें एक और चीज़ आ जाती है कि स्टोरीज़ के रूप में पढ़िए, बहुत ज़्यादा फैक्ट्स के पीछे मत जाइए। आप अपने नॉलेज अंडरस्टैंडिंग को सही करिए, नोट्स बनाइए। उनके नोट्स के तरीके होते हैं, दो तरह के नोट्स हो सकते हैं। या तो आप रेडीमेड नोट्स के पीछे जा सकते हैं जो कि टॉपर्स के रहते हैं, जैसे लास्ट ईयर के टॉपर थे अनुदीप दुरीशेट्टी, उनके काफ़ी अच्छे नोट्स हैं एआरसी के। तो ज़रूरी नहीं है कि आप उन नोट्स को खुद ही बनाएं, आप उनके नोट्स को ले सकते हैं, किसी और टॉपर्स के नोट ले सकते हैं, मेरे नोट्स अवेलेबल हैं। तो आप ऐसे राइट सोर्सेज और नोट्स चूज़ करना अनदर एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है। मैंने थर्ड अटैम्प्ट में नोट बनाए, इस साल काफ़ी अच्छे सोर्स मैंने चूज़ किए, जैसे एआरसी रिपोर्ट या अदर गवर्नमेंट रिपोर्ट्स, और उनके नोट्स काफ़ी अच्छे बनाए जिससे मेरा रैंक काफ़ी इंप्रूव हुआ। अ, अलग है right technique for answer writing. Again बहुत लोगों को लगता है कि कैसे बनाएं, कैसे आंसर राइट करें। कई बार ऐसा मिथ मार्केट में चल जाता है कि हमें बहुत ज़्यादा डायग्राम बनाना है हर क्वेश्चन में। ये मैंने एक पिछली अटेम्प्ट से अपने सीखा कि मुझे भी ऐसा लगता था कि हर क्वेश्चन में डायग्राम बनाना चाहिए, जो कि गलत एटीट्यूड था। डायग्राम बनाइए या मत बनाइए, हर क्वेश्चन में आप बनाइए, लेकिन रेलिवेंस होना चाहिए। इस साल मैंने बहुत ही रेलिवेंटली एक पेपर में भी दो या तीन क्वेश्चन में ही डायग्राम बनाए थे जहाँ पे रेलिवेंट थे, ऐसा नहीं कि जहाँ पे रेलिवेंट नहीं है वहाँ पे। तो रेलिवेंसी के हिसाब से आंसर राइटिंग करिए, ना कि किसी फार्मूले के हिसाब से। तो ये राइट एटीट्यूड फॉर आपका आंसर राइटिंग होना चाहिए। अनदर थिंग इज़, आज की डेट में इलेक्ट्रॉनिक्स जो है, इलेक्ट्रॉनिक मीडियम्स जैसे टैबलेट हुए, ऑनलाइन सोर्सेज हुए, यूट्यूब हुआ, या बहुत सारे ऐसे सोर्सेज हुए, Delhi Knowledge Track, ऐसे बहुत सारे सोर्सेज। तो इलेक्ट्रॉनिक्स जो है ना वो ग्रेट लेवलर है। टेलीग्राम जो एक शहर में भी रह रहा है और कोई एक गांव में भी रह रहा है, वो दोनों सेम लेवल फील्ड पे आ जाते हैं। तो इलेक्ट्रॉनिक्स को अडॉप्ट करिए आप अपनी लाइफ में। इलेक्ट्रॉनिक नोट्स भी बना सकते हैं, वहाँ से आप न्यूज़पेपर पढ़ सकते हैं, क्योंकि जैसे मेरे गांव में हिंदू नहीं आता था तो मैंने ऑनलाइन सब्सक्रिप्शन ले रखा था। तो आप सोचिए कि आपकी स्ट्रेटजी में बेस्ट वो क्या हो सकता है। फिर जो चूँकि ये टोटल प्रोसेस जो है वो काफ़ी लंबा चलता है, आप मिनिमम भी निकालिएगा तो दो साल तीन साल लग ही जाते हैं। तो इस पूरे टाइम के दौरान आपको बहुत ही तगड़ा मोटिवेशन चाहिए, बहुत ही स्ट्रॉन्ग मोटिवेशन चाहिए कि मैं कंटिन्यूअस रहूँ इसी में। स्पेशली जॉब में जो है उनके लिए ये प्रॉब्लम हो जाता है, जिनकी इकोनॉमिक बैकग्राउंड थोड़ी अच्छी नहीं है तो थोड़ा घर से भी प्रॉब्लम हो जाता है। तो आपको पूरे पीरियड में मोटिवेट रहना है कि why do want to become IAS. वो चीज़ आपका हमेशा मोट जो चीज़ मुझे मोटिवेट करती थी वो थी लर्निंग, और मुझे कुछ करना था, because मैंने ऐसी ऐसी चीज़ें देखी थी बचपन से ही कि मुझे करना था और मुझे सीखना था नई चीज़ें। तो एक पर्सनल एक्सपीरियंस अगर आपके साथ शेयर करूँगा तो मेरा हुआ था जब मैं लास्ट ईयर Mains दे रहा था, तो Mains के टाइम कुछ दिन पहले आ, मेरा मेजर मेरा अपेंडिक्स बर्स्ट हो गया था और मैं बहुत ही एक्सट्रीम पेन में था, पर वहाँ पे जाके मैंने एग्ज़ाम दिया because मैं उस अपॉर्चुनिटी को मिस नहीं कर सकता था।
तो एंड में आपसे यही कहूँगा कि आप ये मत सोचिए कि कोई भी चीज़ ऑब्स्ट्रक्ट कर सकती है आपके ड्रीम्स को कंप्लीट करने में। कोई भी मिथ ऐसा नहीं है जो कि किसी UPSC सेलेक्टेड बंदे ने तोड़ा ना हो, कोई भी हो। तो अगर आप UPSC में आना चाहेंगे, आना चाहते हैं, अगर आपके अंदर वो एप्टीट्यूड है और अगर आ, आपके अंदर वो इच्छा है कि मुझे कुछ करना है, तो एटलीस्ट इन मिथ्स से कन्फाइंड मत रहिए, उन चेन्स से बंधिए मत। आप सारी चेन्स को तोड़ सकते हैं। जस्ट बिलीव इन योरसेल्फ और जो मैंने राइट तरीके बताए हैं उन सबको बस फॉलो करिए। थैंक यू, जय हिंद।